वालेकुम dear students, hope you all are doing well. तो आज हम यहाँ पर एक न्यूमेरिकल सेशन स्टार्ट करने जा रहे हैं। तो जो हमारा न्यूमेरिकल सेशन रहेगा ये क्लास इलेवेंथ के लिए रहेगा। तो इसमें जो टॉपिक कवर होंगे वो है यूनिट्स है मेजरमेंट और होगा मोशन इन वन डी। ठीक है, तो चलो चलते हैं, स्टार्ट करते हैं। तो हमारा जो पहला क्वेश्चन दिया गया है कि यह कह रहा है कि इन एन एक्सपेरिमेंट, एक एक्सपेरिमेंट हो रहा है, the percentage of error occurred in the measurement of physical quantities A B C and D are one percent, two percent, three percent and four percent respectively. Then the maximum percentage of error in the measurement x, where x is equal to a square b raised power 1 by 2 divided by c raised power 1 by 3 d raised power cube will be. तो ये कह रहा है कि बताइए इसमें मैक्सिमम परसेंटेज एरर किसके बराबर होगा। तो मैं आपको एक बात बता दूं, यहाँ पर ये जो रिजल्ट है, ये जो रिजल्ट निकल रहा है x is equal to, अगर आप देखेंगे किसके बराबर है, a square b raised power one by two divided by c raised power one by three and d raised power three. ये हमें क्वेश्चन दिया गया है कि ये रिजल्ट है और ए बी सी और डी जो है ये फिजिकल क्वांटिटीज है, तो इनमें कुछ एरर आ गया जब इनको हमने मेजर किया। तो एक्स इसके बराबर है। ये कह रहा है कि इस एक्स में मैक्सिमम परसेंटेज एरर कितना आएगा। तो आपको मैं एक बात बता दूं कि अगर आपको पता है कि इंडिविजुअल फिजिकल क्वांटिटीज में कितना कितना परसेंटेज का एरर है, तो जो उनका पावर होगा ना, उस पावर को उस पावर को उस परसेंटेज एरर के साथ मल्टीप्लाई करके ऐड कर दीजिए, कि ऐड करते जाइएगा, तो you will get the maximum percentage error. तो I mean to say for maximum percentage error, maximum percentage error, तो आपने क्या करना पड़ेगा, इन एक्स, इस एक्स में अगर आपने मैक्सिमम परसेंटेज एरर निकालना पड़ेगा तो we have to do what, ये जो पावर है इधर टू ए का, तो टू से मल्टीप्लाई करिए, इस पावर के साथ मल्टीप्लाई करिए, ए में मैक्सिमम परसेंटेज एरर वो कितना है, वन परसेंट, तो मैं वन लिखूंगा तो याद रखिएगा कि परसेंट में है, प्लस फिर ऐड करिए बी का पावर कितना है वन बाई टू, तो बी में बताइए कितना परसेंटेज एरर है, टू परसेंट, तो टू, तो प्लस ये जो सी नीचे भी है तो इसको भी प्लस करिएगा, इसका पावर कितना है वन बाई थ्री, तो वन बाई थ्री से मल्टीप्लाई करिए, पावर से मल्टीप्लाई करिए, फिजिकल क्वांटिटी में कितना परसेंटेज एरर है, सी में कितना परसेंटेज एरर है थ्री परसेंट, तो थ्री से ऐड करें, थ्री लिख लीजिए, तो इसका पावर कितना है थ्री, तो थ्री से मल्टीप्लाई करिए किस में, डी में कितना परसेंटेज एरर है, that is four, तो हमें परसेंटेज मैक्सिमम परसेंटेज एरर आ जाएगा। तो this is two and two got killed, three and three got killed, तो यहाँ बचा टू वन आर टू वन, तो ये भी होगा वन, तो ये होगा थ्री फोर आर ट्वेल्व। तो अगर आप देखेंगे ट्वेल्व थर्टीन फोर्टीन फोर्टीन फिफ्टीन सिक्सटीन, तो सिक्सटीन परसेंट इधर मैक्सिमम परसेंटेज एरर होगा। ठीक है, तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो this will be the correct option.
हाँ यही है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ठीक है। तो the main scale of a vernier caliper, रुको मैं आपको पहले बता दूं कि ये वर्नियर कैलिपर, ये जो वर्नियर कैलिपर होता है ना, ये एक हमारे पास एक मेजरिंग डिवाइस होता है, वर्नियर कैलिपर, वर्नियर कैलिपर। ये जो डिवाइस हमारे पास होता है तो इसमें दो तरह की स्केल्स होती है। कितनी तरह की? दो तरह की, याद रखिएगा। एक स्केल का नाम है मेन स्केल, एक स्केल को हम क्या बोलते हैं? मेन स्केल। और दूसरी जो स्केल होती है that is called vernier scale, vernier scale. तो इसमें भी अपने अपने डिविजन्स होते हैं, तो उस एक डिवीजन को हम बोलते हैं मेन स्केल डिवीजन। तो इसमें भी अपना अपना एक एक डिवीजन होता है, तो उस एक डिवीजन को हम बोलते हैं वर्नियर स्केल डिवीजन। ये आप याद रखिएगा, दोनों से मेजरमेंट लेते हैं तब जाके वहां से एक अच्छी मेजरमेंट आ जाती है, तो एग्जैक्ट मेजरमेंट आ जाती है as per the vernier caliper. तो इसी की बात हो रही है, इसी वर्नियर कैलिपर की बात हो रही है। क्या कह रहा है यहां पर, तो वो देखेंगे। ये कह रहा है कि तो ये कह रहा है कि the main scale, ये जो मेन स्केल इसकी बात हो रही है, the main scale of a vernier caliper has N divisions per centimetre, मतलब कि इसमें जो मेन स्केल डिवीजन है वो कितने डिवीजन है? एन। और वो एन डिवीजन कितने सेंटीमीटर कवर कर रहे हैं? एक सेंटीमीटर, मतलब प्रति सेंटीमीटर मतलब एक सेंटीमीटर में। तो मैं ये लिख सकता हूं कि एन मेन स्केल डिवीजन जो होंगे वो एक सेंटीमीटर के बराबर है। तो इसका मतलब कि एक मेन स्केल डिवीजन हमें पता चल गया कि उसकी लेंथ कितनी होगी, तो इधर एन से डिवाइड होगा तो it will be one by N centimetre. इसका नाम रखेंगे इक्वेशन फर्स्ट। आगे चलते हैं और दूसरा स्टेटमेंट देखते हैं, N divisions of vernier scale. ये जो वर्नियर स्केल है ना, इसके कितने डिविजन्स? एन डिविजन्स। वो क्या हो रहे हैं? वो कोइंसाइड हो रहे हैं N minus one divisions of main scale के। वो कोइंसाइड हो रहे हैं मेन स्केल के कितने डिविजन्स के साथ? एन माइनस वन के साथ। तो इसका मतलब कि N vernier scale divisions coincide हो रहे हैं N minus one divisions of main scale. यानी कि मैंने लिखा N vernier scale division is equal to N minus one main scale division as per the question. ये कह रहा है कि बताइए लीस्ट काउंट कितना होगा। तो पहले हम देखेंगे कि यहां पर एक वर्नियर स्केल डिवीजन किसके बराबर निकलेगा। जैसे मैंने ऊपर निकाला, ये एन से इधर डिवाइड होगा तो it will be N one N minus one divide by N main scale division. But अगर आप यहां पर देखेंगे तो ये होगा N minus one divide by N. तो एक मेन स्केल डिवीजन हमें पता चल गया कि वो कितना लंबा है, वन बाई एन सेंटीमीटर। तो वन बाई एन सेंटीमीटर अगर आप देखेंगे ये कितना होगा, तो this will be N minus one into one हो गया N minus one, N into N हो गया एन स्क्वायर। तो इतने सेंटीमीटर क्या होगा एक वर्नियर स्केल डिवीजन। तो हो गया क्वेश्चन। अगर आप देखेंगे एक मेन स्केल डिवीजन कितना लंबा है, वन बाई एन सेंटीमीटर, और एक वर्नियर स्केल डिवीजन कितना लंबा होता है, N minus one by N square centimetre. अब ये क्या कह रहा है, ये कह रहा है कि आप बताइए लीस्ट काउंट कितना होगा। तो लीस्ट काउंट की फार्मूला आपको पता होनी चाहिए कि लीस्ट काउंट जो होता है that is equal to, least count की दो फार्मूला है, दो तीन फार्मूला है, तो मैं आपको यहां पर एक फार्मूला बता दूं जो मैं यहां पर यूज करने वाला हूं। तो लीस्ट काउंट लीस्ट काउंट ये किसके बराबर होता है? ये होता है कि मेन स्केल डिवीजन की लंबाई बताओ कितनी है, माइनस वर्नियर स्केल डिवीजन की लंबाई बताओ कितनी है। मेन स्केल डिवीजन की कितनी लंबाई है, that is this thing, so one by N centimetre, तो सेंटीमीटर एंड में लिखेंगे, in minus vernier scale division की कितनी लंबाई है, वो तो है N minus one divided by N square centimetre. Clear है? तो अगर आप देखेंगे इसको सॉल्व करिए, मुझे लगता है कि इधर एन स्क्वायर डिनोमिनेटर में है, इधर भी बना लेंगे, तो इधर एन से मल्टीप्लाई भी करना पड़ेगा, डिवाइड भी करना पड़ेगा, उससे आसान हो जाएगा। N minus one divide by N square centimetre. समझ में आया? मैंने ऊपर भी मल्टीप्लाई एन से किया, नीचे भी किया, तो इससे क्या होगा कि लीस्ट काउंट पता चल जाएगा। नीचे दोनों जगह एन स्क्वायर है तो एन स्क्वायर लिख लीजिए, ठीक है, एलसीएम निकाला मैंने, तो एन माइनस, तो माइनस प्लस माइनस तो एन हो गया, माइनस माइनस हो गया प्लस वन हो गया, ठीक है, ये माइनस वन और प्लस वन गया तो इधर बचा one by N square centimetre. तो इसका मतलब है कि लीस्ट काउंट जो होगा वो होगा one by N square centimetre. मुझे लगता है कि ये वाला ऑप्शन इसका सही है, हाँ यही है। चलो चलते हैं दूसरे क्वेश्चन के पास। तो यहाँ पर ये कह रहा है कि बताइए dimensional formula of magnetic flux. But एक बच्चे को अगर डायमेंशनल फार्मूला निकालनी है, सबसे पहले उसको पता होनी चाहिए कि what is the formula for the, uh, same physical quantity. यहाँ पर किस फिजिकल क्वांटिटी की बात हो रही है, मैग्नेटिक फ्लक्स की। तो मैं आपको बता दूँ मैग्नेटिक फ्लक्स जो होता है इसकी फार्मूला क्या होती है, ये होता है magnetic field vector dot area vector. यहाँ बोल देंगे कि it is magnitude of B magnitude of A cos of theta. But आपको मैं याद दिला दूँ कॉस थीटा की डायमेंशनल फार्मूला वन है, मतलब कि इसके डायमेंशन is नहीं है, that is why इसकी डायमेंशनल फार्मूला वन है। तो इसका मतलब कि हमें किसकी डायमें-, अगर हमें मैग्नेटिक फ्लक्स की डायमेंशनल फार्मूला निकालनी है तो इसका मतलब क्या हमने डायमेंशनल फार्मूला किसकी निकालनी है, मैग्नेटिक फील्ड की, और किसकी निकालनी है, एरिया की। एरिया की सबको पता है एल स्क्वायर है, मैग्नेटिक फील्ड की निकालना यहाँ पर है, ठीक है। तो मैग्नेटिक फील्ड की कहाँ से निकालेंगे, उसके लिए मैं यहाँ पर एक और, अ, चीज़ लेता हूँ। जब हम एक मैग्नेटिक फील्ड में, एक मैग्नेटिक फील्ड में एक चार्ज को रखते हैं ना क्यू को, और उसको चला लेते हैं, उसको कुछ वेलोसिटी देते हैं। एक चार्ज को जब हम कुछ वेलोसिटी देंगे मैग्नेटिक फील्ड में तो उसको एक फोर्स पड़ता है, that is called Lorentz force, और वो मैग्नेटिक फोर्स किसके बराबर निकलता है, F B is equal to Q V B sine of theta. कितना होता है वो, F is equal to Q V B sine of theta. F की डायमेंशनल फार्मूला सबको पता है, क्यू की भी पता है, तो वेलोसिटी की भी पता है, तो बी की पता चलेगी। साइन थीटा इसका वैल्यू तो न्यूमेरिकल वैल्यू होगा, तो इसकी डायमेंशनल फार्मूला वन है। तो मुझे लगता है कि इस फार्मूला से we know that, we know that ये जो एफ है मैग्नेटिक फोर्स ये किसके बराबर है, क्यू वी बी के बराबर। तो यहाँ से हमें बी की फार्मूला, बी की डायमेंशनल फार्मूला निकलेगी। तो पहले बता बी किसके बराबर निकलेगा, as per this formula B is equal to F divide by Q V.
ठीक है बेटा, तो एफ की डायमेंशनल फार्मूला बच्चे बच्चे को याद है और याद भी होनी चाहिए। M one L one T minus two, अगर कोई पता ना हो ये पता होनी चाहिए एफ की। तो क्यों, क्यों पता है कि करंट इनटू टाइम, तो इसका मतलब कि A one T one, clear है। तो वी, वी हो गया वेलोसिटी, वेलोसिटी का S I unit metre per second, metre का हो गया एल वन, पर सेकंड का हो गया टी माइनस वन, क्लियर है। तो मुझे लगता है कि बी की पता चल गई, एल वन और एल वन गया तो T one T minus one भी गया, तो यहाँ पर जो डायमेंशनल फार्मूला मैग्नेटिक फील्ड की निकल रही है वो है M one T minus two, ये टी माइनस टू बचा इधर, और ये यहाँ से ए वन ऊपर आ जाएगा तो it will be A minus one. ये किसकी डायमेंशनल फार्मूला निकली, ये निकली मैग्नेटिक फील्ड की, बट हमें किसकी निकालनी है, मैग्नेटिक फ्लक्स की। So magnetic flux phi B की डायमेंशनल फार्मूला किसके बराबर होगी, बी की। तो बी की डायमेंशनल फार्मूला कितनी है, सो आपको पता है M one T minus two A minus one, clear है। तो इसको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा किसके साथ, ए के साथ। एरे की डायमेंशनल फार्मूला एल टू है, मुझे पता है कि ये पता चल गया आपको। एम वन एल इसको अरेंज करेंगे तो it will be L two, it will be T minus two, it will be A minus one. तो ये आप देख लीजिए ये कहाँ पे है। तो मैग्नेटिक फ्लक्स की डायमेंशनल फार्मूला पता चल गई, M one L two T minus two A minus one. तो मुझे लगता है कि सी ऑप्शन इसका सही उत्तर है, या सी ऑप्शन इसका सही उत्तर है। चलो चलते हैं एक और क्वेश्चन देखते हैं, ठीक है। तो यहां पर क्या कहता है कि two cars P and Q start from a point, एक पॉइंट से दो कार्स निकल रही है, एक का नाम है पी और दूसरे का नाम है क्यू, ठीक है। एक पॉइंट से निकल रही है, पी कार भी निकल रही है यहां से और क्यू कार भी निकल रही है, at the same time, same समय पे निकल रही है, इन अ स्ट्रेट लाइन, एक ही स्ट्रेट लाइन के अलोंग निकल रही है, ठीक है। चलो चलते हैं। And their positions are represented by, उनकी जो पोजीशन है ये पी की पोजीशन दी गई है और ये क्यू की पोजीशन दी गई है। कोई बात नहीं है। At what time do the cars have the same velocity, बताइए किस समय पे इन दोनों की सेम वेलोसिटी होगी। ये तो सिंपल है, तो क्या करेंगे आप, <clears throat> तो की पी की पोजीशन यहां दी गई है तो इसको डिफरेंशिएशन करेंगे तो वेलोसिटी ऑफ पी निकलेगा। क्यू की पोजीशन ये दी गई है तो क्यू को डिफरेंशिएशन करेंगे टाइम के मुताबिक, we will get the velocity. तो दोनों वेलोसिटीज को इक्वेट कर देंगे क्योंकि दोनों की वेलोसिटी सेम है, तो इक्वेट कर देंगे तो हमें वहां से टी का वैल्यू पता चल जाएगा। तो पहले हम लिखेंगे एक्स पी, पी की पोजीशन किसके बराबर है, ये ए टी है, हाँ A T plus B T square, ठीक है। तो इसकी डिफरेंशिएशन करो, जब इसकी डिफरेंशिएशन करेंगे तो वेलोसिटी निकलेगी किसकी, पी की, तो D x by D T हो गया ना वी, तो इसलिए मैंने वी लिखा डर की। तो ए टी की डिफरेंशिएशन, तो ए निकलेगा बाहर, टी की डिफरेंशिएशन वन, तो बी बाहर, तो टी स्क्वायर की डिफरेंशिएशन टू टी, तो इसका मतलब कि ये है किसकी वेलोसिटी, पी कार की। चलो चलते हैं क्यू कार के पास। तो उसकी पोजीशन किसके बराबर है? एक्स क्यू किसके बराबर दिया गया है? F T minus T square. तो इसको भी डिफरेंशिएशन करेंगे तो वो वेलोसिटी देगा ऑफ क्यू। तो एफ टी की डिफरेंशिएशन होगी एफ और टी की डिफरेंशिएशन होगी टू टी। क्लियर है? ये निकली वेलोसिटी किसकी? क्यू की। तो एज पर क्वेश्चन अगर आप देखेंगे, एज पर क्वेश्चन अगर आप देखेंगे, ये कह रहा है कि दोनों की वेलोसिटी सेम होनी चाहिए, तो इसका मतलब कि V P must be equivalent of V Q. तो वहां से टी का वैल्यू पता चलेगा। वी पी किसके बराबर है? A plus two B T. तो इक्वेट कर देंगे वी क्यू, वी को किसके बराबर निकला? एफ माइनस टू टी। तो टी वाले इधर लेके आओ तो टू बी टी, तो इधर आ जाएगा तो प्लस टू टी बनेगा। तो ये एफ है और ये ए उधर जाएगा तो माइनस ए बनेगा। तो इन दो में कॉमन क्या निकलेगा? टी और टू कॉमन निकलेगा। यहाँ क्या बचा? बी प्लस वन, सही बात है। तो इधर निकलेगा एफ माइनस ए। तो अगर आप देखेंगे टी का वैल्यू किसके बराबर निकलेगा, तो हम लिखेंगे एफ माइनस ए, और ये जो बी प्लस वन है ये इधर डिवाइड होगा तो it will be B plus one, और ये टू इसको मल्टीप्लाई है ये भी डिवाइड हो जाएगा, तो यहाँ बचा बेचारा टी। तो टी तो पता चल गया, F minus A divide by twice B plus one, F minus A, A minus F थोड़ी ना आ जाएगा, F minus A divide by twice one plus B हो या B plus one, this one the same thing because addition is commutative in nature. तो इसका मतलब कि डी ऑप्शन इसका सही उत्तर है। ठीक है, चलो चलते हैं एक और क्वेश्चन करते हैं। तो यहाँ पर हमें फिफ्थ क्वेश्चन है, a ball is thrown vertically upward. एक बॉल है, सपोज ये ग्राउंड है, तो यहाँ पर एक बॉल है, तो इसको अपवर्ड फेंका जा रहा है, ठीक है। और जब इसको अपवर्ड फेंका जा रहा है, it has a speed of 10 metre per second when it has reached half of its maximum height. अगर ये मैक्सिमम हाइट यहाँ से यहाँ तक जा रहा है, ठीक है, ये इसकी मैक्सिमम हाइट है, चलो इसका नाम रखते हैं एच। कितना नाम रखते हैं? एच। ये है मैक्सिमम हाइट। तो ये कह रहा है कि जब ये हाफ ऊंचाई पे पहुंच जाए, when it has reached half of its maximum height, इसकी वेलोसिटी कितनी है? 10 मीटर पर सेकंड। तो इस हाइट पे इसकी वेलोसिटी कितनी है? 10 मीटर पर सेकंड। कोई बात नहीं। How does the ball, how high does the ball rise, बताइए ये कितनी ऊपर गई यहां से यहां तक, एच का वैल्यू निकालना है। तो कोई बात नहीं, ये सिंपल है। तो आपको पता है कि इक्वेशन ऑफ मोशन यूज करनी पड़ेगी। जब ये टॉप पे पहुंचेगा, बताओ उसकी उस टाइम इसकी वेलोसिटी कितनी बनेगी? जीरो, क्योंकि जब ये वहां पहुंच जाएगा तो रुक जाएगा, तो इसकी वेलोसिटी जीरो है। तो इसका मतलब कि जब ये ऊपर जाएगा तो नीचे तो हमें पता ही नहीं है कि इसको किस वेलोसिटी के साथ प्रोजेक्ट किया गया है, बट हाफ हाइट पे तो हमें पता है कि इसकी वेलोसिटी कितनी है, कितनी है? 10 मीटर पर सेकंड ऊपर की ओर। तो मुझे लगता है कि जब ये यहां से ऊपर जाएगा, ये जो हाइट कवर करेगा that will be H by two. Clear है ना?
तो जब ये इस पॉइंट से हाफ हाइट से टॉप तक पहुंच जाएगा तो कितनी हाइट कवर करेगा, एच बाई टू। तो डिस्टेंस भी पता, इनिशियल वेलोसिटी भी पता, फाइनल वेलोसिटी भी पता, तो आपको यहाँ से एच का वैल्यू पता चल जाएगा। तो हम पूरे में इक्वेशन ऑफ मोशन यूज नहीं करेंगे, हम इस पार्ट में, इस पार्ट में हम इक्वेशन ऑफ मोशन यूज करेंगे, ठीक है। तो बताइए तो कौन सी इक्वेशन यूज करेंगे? हाँ, v square minus u square is equal to twice a s, clear है, ठीक है। तो v कितना है, फाइनल वेलोसिटी यहां पर जीरो है तो जीरो स्क्वायर लिखेंगे, माइनस u, u यहां पर यह बनेगा टेन मीटर, बट ऊपर की तरफ है तो पॉजिटिव लिखना पड़ेगा, तो it will be ten square is equal to twice a. Acceleration ये कह रहा है कि एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी लगेगी, वो नीचे की ओर लगेगी, कितनी लगेगी, माइनस जी, बट यहां ये कह रहा है कि टेन ले लीजिए, तो हम माइनस टेन लेंगे। अब आप में से कोई बोलेगा कि सर जी बोला गया है कि तो आपने माइनस टेन क्यों लिखा? माइनस टेन इसलिए लिखा क्योंकि acceleration is a vector quantity, तो वेक्टर क्वांटिटी का खास ख्याल रखना पड़ेगा। तो अगर नीचे की तरफ लग रही है तो नेगेटिव, ऊपर की तरफ लग रही है तो पॉजिटिव ले लीजिएगा। तो एच एस, एस है हाइट, हाइट कितनी कवर कर रहा है ये, एच बाई टू, ऊपर की ओर तो प्लस एच बाई टू आ जाएगा, ठीक है। तो यहां से ये टू और ये टू गया, ठीक है। तो जीरो स्क्वायर तो कुछ नहीं है, माइनस टेन स्क्वायर हो गया, हंड्रेड is equal to ये बना minus ten into H, minus और माइनस भी गया, ये टेन और एक टेन गया, तो एच will be ten. तो ऐसा सिस्टम फॉलो कर रहे हैं, तो इसका मतलब कि एच का वैल्यू जो आएगा that will be ten metre. तो हाइट कितनी होगी, टेन मीटर। तो ए ऑप्शन इसका सही उत्तर है। जरा देखिए, यस, ए ऑप्शन इसका सही उत्तर है।